हेलो दोस्तों, welcome to Fantasy Scout 11। मेरा नाम है रक्षित और इस वीडियो में हम प्रीव्यू करेंगे El Clasico Real Madrid versus Barcelona in the Spanish La Liga. So दोस्तों, बहुत ही डिफरेंट वीक्स रहे हैं रियल मैड्रिड और बारसा के in the UEFA Champions League. Real Madrid ने बहुत ही बैटल हार्ड की और उन्होंने एक्स्ट्रा टाइम में और पेनल्टी शूटआउट में फिर मैन सिटी जो करंट होल्डर्स है चैंपियंस लीग के उनको एलिमिनेट किया away from home. So although उनके लिए बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट था, they were very very tired in the end. अगर आपको ने मैच देखा होगा you would have realise कि बहुत सारे इनके प्लेयर्स थे उनको क्रैम्प्स हो रहे थे, काफ़ी थक रहे थे, ऑलमोस्ट भागा नहीं जा रहा था और फिजिकली एंड मेंटली बहुत ड्रेन हो गए थे। इतना I think आप अग्री करेंगे। बट एल क्लासिको है, उनको सफिशिएंट टाइम मिला है रिकवरी के लिए, मुझे लगता है they will be totally up for it. Barca की दोस्तों बात करें तो उनके लिए एक बहुत different type of draining experience था because they suffered a loss. बहुत ही अच्छी सिचुएशन में थे अगेंस्ट पीएसजी, अवे मैच जीते थे, अपने होम पे दे वर अप और उसके बाद कंप्लीट कोलैप्स हुआ after Ronald Araujo was given the red card. Almost two thirds of the match फिर बारसा ने विद टेन मैन खेला, उसकी वजह से भी बारसा को ड्रेनिंग ऑब्वियसली एनर्जी उनके लिए निकली। बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली एक नेगेटिविटी आ गई है बारसा में जो बेसिकली उनको uh, आगे के सीजन में थोड़ा बहुत हैम्पर कर सकती है। सो गिवन द फैक्ट कि Real Madrid are top of the table, given the fact कि फैक्ट कि दोनों टीम्स में जो वाइब है वो काफ़ी डिफरेंट है, गिवन द फैक्ट कि La Liga की रेस में बहुत ही पिविटल स्टेप लेगी टुवर्ड्स द टाइटल अगर मैड्रिड आज जीत जाती है, मैं होम पे बैक करूंगा रियल मैड्रिड को unfortunately to win this match. But a lot of people दोस्तों विल अंडर एस्टिमेट बार्सिलोना. मुझे लगता है Barca will be up for this match, इसलिए मैं उनको बिल्कुल भी अंडर एस्टिमेट नहीं करूंगा। तो मुझे लगता है कि एक अच्छा बैलेंस लेके आप टीम बनाइएगा जब भी आप अपनी कंफर्मेशन करेंगे आफ्टर लाइनअप्स आर आउट. ये एक्सपेक्टेड है दोस्तों मार्का के according lineups of both the teams. अगर आप बारसा की टीम देखेंगे it is almost identical, in fact it is exactly identical to the team जो खेली थी against PSG with Raphinha, Lewandowski, Yamal up front, Gundogan, De Jong and Pedri. Defence में Araujo, Cubarsi, Cancelo, Kounde and ter Stegen as the goalkeeper. इसमें वंस अगेन मैं वंस अगेन बोलूँगा कि जब भी बारसा ने एक गुंडोगान, डेयोंग की, पेड्री की मिडफील्ड खिलाई है, डिफेंसिवली हमेशा स्ट्रगल करती है। So I won't be surprise let's say Christensen type का प्लेयर आता है in the starting eleven and maybe someone like Pedri को थोड़ा और रेस्ट मिल जाता है। अगर मुझे ये मिडफील्ड दिखती है इन दिस मैच, मैं आई थिंक बहुत कंसर्न हूँगा from a defensive perspective as far as Barca is concern. Lamine Yamal ने सिर्फ थर्टी मिनट्स खेला था, Raphinha obviously has been the player in form for Barca. Lewandowski को ऑब्वियसली आई थिंक अपने परफॉर्मेंस स्टेप अप करने पड़ेंगे। अगर बात करें मैड्रिड की, this is the sort of team जो एक्सपेक्टेड है उनकी होगी Rodrygo, Vinicius up top, Valverde who was completely tired in the last match, ये वंस अगेन इस मैच में खेलेंगे because of course he is one of the younger players. Kroos आपको दिख रहा है लाइनअप में, बट इनकी जगह अगर मॉड्रिच टीम में आते हैं I will not be surprise because Modric ने इतने मिनट्स नहीं खेले जितने क्रूज ने खेले थे। Bellingham will start and Tchouameni will come into the starting lineup because he जो सस्पेंडेड थे, तो ये फुल ऑफ एनर्जी इस मैच में होंगे। कामाविंगा और फरलांड मेंडी में से एक लेफ्ट बैक खेलेंगे, दैट मीन्स कि Nacho Rudiger are expected to once again be the centre back partnership. और कार्वाहाल को बहुत ज़बरदस्त क्रैम्प्स हुए थे लास्ट मैच में, इसलिए लूकस वास्केज उनको रिप्लेस कर सकते हैं in the starting 11 and the very very impressive Lunin will be the goalkeeper for Real Madrid. ना दोस्तों, ये है best dream 11 combination for this match. This is the sort of team I will go for. Confidence मेरे को बहुत ज़्यादा नहीं है, आई थिंक थोड़ा सा हमें शुरू होकर खेलना पड़ेगा because there are a lot of players जिनके मिनट्स काफ़ी ज़्यादा सेक्रीफाइस हो सकते हैं because they played a lot of minutes in midfield. लेकिन अगर आप फ्रंट लाइन की बात करेंगे, I think this is the safe one to go for, Vinicius Junior, Lewandowski and Bellingham. Although Vinicius Junior का मिक्स्ड सक्सेस रहा है against Kounde and Araujo, home match में हंड्रेड परसेंट उन्हें बैक करूंगा मैं। एंड अगर आप इनको लेट्स से कैप्टन या वाइस कैप्टन भी करते हैं, is a fantastic option because मुझे लगता है कुंडे काफ़ी टायर्ड होंगे और अराउहो का कॉन्फिडेंस थोड़ा लो हो सकता है। बेलिंगम को मैंने कैप्टन किया है, ऑल्दो ही इज समवन जिनके आजकल गोल असिस्ट नंबर्स थोड़े कम हो गए हैं, बट ही इज स्टिल समवन जो I think the clutch player है इस मैड्रिड टीम में, and I think I will back him to do well in this match. Lewandowski को वंस अगेन पिक किया है, अगर चांसेस होंगी बारसा के पास तो लेवेंडोव्स्की फिनिश करेंगे, of course on penalties as well. I do not have a problem अगर आप लेवेंडोव्स्की को दोस्तों ड्रॉप करेंगे, बिकॉज अगर लेवेंडोव्स्की गोल असिस्ट नहीं कंट्रीब्यूट करते हैं तो वो ज़्यादा फैंटेसी वाइज बेस पॉइंट्स नहीं देते हैं। ना दूसरी चीज़ ऑब्वियसली वो कंट्रीब्यूट करते हैं as far as let's say hold up play is concern, या फिर अगर आप स्पेस क्रिएशन की बात करें दोनों विंगर्स के लिए, बट वो ऑब्वियसली आपको फैंटेसी पॉइंट्स नहीं देते हैं। अगर आपको लेवेंडोव्स्की ड्रॉप करना है, अगर आप वैल्वर्डे उनकी जगह लेंगे, I do not have a problem. अगर आप चुआमेनी लेंगे, I do not have a problem. This is a position जो एक्चुअली मुझे लगता है आप एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। मिडफील्ड में अगर आप देखेंगे, Gundogan I will go for. Rodrigo की current form is absolutely brilliant, उनको भी आप बहुत आराम से इस मैच में सी या वीसी कर सकते हैं। राफीनिया को मैंने वीसी किया है, आई डोंट थिंक ज़्यादा लोग करेंगे, a lot of people will go for Madrid C VC जो I think is the safe way to go. But मुझे लगता है कि राफीनिया की form is so good and मुझे लगता है लोग थोड़ा बारसा को अंडर एस्टिमेट करेंगे। दे विल बी मेरे ख्याल से up for it, they have one extra day of rest as well as compare to Real Madrid जिन्होंने वन ट्वेंटी मिनट्स खेला एक्स्ट्रा टाइम में। मुझे लगता है कि पर्सनली लगता है एक हाई स्कोरिंग मैच हो सकता है, दैट्स वाई मैं राफीना के लिए जाऊंगा। उनकी current form is absolutely brilliant. Lamine Yamal को मैं हमेशा पिक करूंगा because once again last match में सिर्फ थर्टी मिनट्स उन्होंने लास्ट करा था, अनफॉर्चुनेटली उनको सब्सटीट्यूट करा आफ्टर द रेड कार्ड। तो मुझे लगता है वंस अगेन ही समवन जो डैमेज कर सकते हैं मैड्रिड की बैकलाइन को। अगर आप देखें डिफेंस में तो कांसेलो और रूडिगर मैं रेकमेंड करूंगा। कुंडे के बारे में श्योर नहीं हूं, अगर आप लेट से इनकी जगह समवन लाइक नाचो को लेते हैं जो आपको अच्छे डिफेंसिव पॉइंट्स दे सकते हैं, फरलांड मेंडी अगर स्टार्ट करते हैं उन्हें आप पिक कर सकते हैं। रोनाल्ड अराउहो मुझे लगता है एक ऑन अ मिशन होंगे in this match, maybe this is the match जहां पे वो अपने डाउटर्स को रॉन्ग प्रूव करेंगे। And of course Pau Cubarsi the young centre back, he is also someone जो काफी पासेस कंप्लीट करते हैं और मुझे लगता है क्रॉस फील्ड पासेस से आपको चांसेस भी क्रिएट कर सकते हैं। ही इज समवन जो मुझे लगता है एक डिसेंट ऑप्शन हो सकते हैं, बहुत स्टैंडर्ड ऑप्शन नहीं है। कुंडे को मैं हमेशा पिक करता हूँ अगेंस्ट विनीशियस बिकॉज कभी कभी obviously Vinicius does very very well, but Kounde उनके अगेंस्ट काफी अच्छे टैकल पॉइंट्स दे सकते हैं। लूनिन को मैंने पिक किया है दोस्तों as the goalkeeper, he is the one जो मैं ज़्यादा एक्चुअली ओवरऑल रेट करूंगा एज कंपेयर टू टर्स्टेगन जो आजकल काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है for this Barca team. CVC wise Bellingham, Vinicius, Rodrygo, Gundogan, Raphinha, all of them are good options. Current form पे I am going for Raphinha as the VC and of course I am going for Jude Bellingham. Rodrygo मुझे लगता है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डिफरेंशियल कैप्टन इस पर्टिकुलर मैच में हो सकते हैं। नाउ दोस्तों, अगर आपको इस मैच में बेट करना है तो आप कर सकते हैं ऑन द 1xBet app. आपको मेरा रेफरल लिंक मिल जाएगा जहां से आप ये मैच डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। एंड ऑफ कोर्स मेरा Telegram Channel जरूर ज्वाइन करेगा, Fantasy Scout 11 football. लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में and pin comment as well. यहाँ पे आपको मिलेंगी updated combinations for a lot of football matches. So दोस्तों, thank you all for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, make sure you hit the like button, subscribe करिएगा Fantasy Scout 11 को and share it with your friends as well. Thank you all for watching. Wishing you all the best for this match. Stay safe and I will see you soon. Cheers guys.